नमस्कार दोस्तों, मैं एएलपी भरत आपका स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel rising Bharat rail में। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे यहाँ पर detail comparison between station master and goods guard salary. तो दोनों की सैलरी में क्या क्या डिफरेंस है, क्या क्या अलाउंसेज इनको मिलते हैं और कितने कितने अलाउंसेज मिलते हैं। दोस्तों ये वीडियो उन लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा जो लोग यहाँ पर आरआरबी एनटीपीसी का एग्जाम दिए हैं और यहाँ पर सीबीटी टू की प्रिपरेशन कर रहे हैं और यहाँ पर एनटीपीसी में जॉब लेना चाहते हैं। तो उनको यहाँ पर जानना दिलचस्प उन लोगों के लिए रहता है कि यहाँ पर कितनी सैलरी हमें मिलेगी अगर हम एज ए Station master या Goods Guard यहाँ पर ज्वाइन करते हैं। या फिर कई लोगों के कंफ्यूजन रहता है कि हमें Goods Guard अच्छी जॉब है या Station master अच्छी जॉब है, दोनों के बीच कंपैरिजन यहाँ पर हम सैलरी का करने वाले हैं इस वीडियो में। लेकिन अगर आप चाहते हैं इनकी जॉब प्रोफाइल, इनके काम के बारे में कंपेरिजन, तो यहाँ पर कमेंट करके मुझे जरूर बताएं दोस्तों। तो मैं यहाँ पर आप लोगों के लिए इनके काम का, इनका जॉब प्रोफाइल का एक कंपेरिजन भी आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ। फिलहाल हम इस वीडियो में सिर्फ सैलरी की बात करेंगे, दोनों की सैलरी में क्या डिफरेंस है, कितना डिफरेंस है, ताकि आप वाइजली चूज़ कर सकें कि हमें कौन सी पोस्ट पर जाना ज़्यादा बेहतर होगा। तो दोस्तों इस वीडियो को शुरू करें इससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि इस चैनल पर पहली बार आए हैं या चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोनों दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। वीडियो काफ़ी यूजफुल होने वाला है तो वीडियो को अभी से लाइक कर दें। तो वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों। दोस्तों आप लोग यहाँ सामने देख सकते हैं ये टेबल जो है हम इसके अकॉर्डिंग यहाँ पर कंपैरिजन करने वाले हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हम Station master और Goods Guard की यहाँ पर सैलरी का जो डिटेल कंपैरिजन है वो करने वाले हैं। ग्रेड पे इनका क्या रहेगा, बेसिक क्या रहेगा, DA कितना रहेगा दोनों का, एचआरए कितना मिलता है इनको, ट्रांसपोर्ट अलाउंस कितना मिलता है, नाइट ड्यूटी अलाउंस कितना मिलता है, किलोमीटर अलाउंस कितना मिलता है, इसके अलावा और जो अलाउंस इनको मिलते हैं वो कितने हैं और टोटल इनकी सैलरी क्या रहेगी और कितना इसमें फ़र्क रहेगा। तो अब सबसे पहले हम बात कर लेते हैं ग्रेड पे की। तो आप सभी लोग जानते हैं बयालीस सौ पे ग्रेड होता है Station master का और अट्ठाईस सौ पे ग्रेड होता है Goods Guard का। तो दोनों जो जॉब है ट्रैफिक डिपार्टमेंट के अंदर में आती है और जो Goods Guard होते हैं वो Station master को कहीं ना कहीं रिपोर्ट करते हैं। तो अब बात करते हैं बेसिक पे कितना होता है इनका। तो बेसिक पे जो होता है दोस्तों यहाँ पर Station master का पैंतीस हज़ार चार सौ होता है और जो Goods Guard का होता है दोस्तों उनतीस हज़ार दो सौ होता है। तो यहाँ पर जो ये बेसिक है बिल्कुल इनिशियल अपॉइंटमेंट जब आपको मिलती है तो ये आपका बेसिक रहने रहने वाला है। उसके बाद इंक्रीमेंट लग के बढ़ता रहता है। उसके बाद हम DA की बात करें तो DA दोस्तों यहाँ पर करंटली 28% हो चुका है जुलाई 2021 से। इससे पहले 17% था, तो हम 28% पे सैलरी कैलकुलेट करने वाले हैं। तो 28% अगर हम निकालते हैं बेसिक का Station master के लिए तो यहाँ पर नौ हज़ार नौ सौ बारह रुपये आता है। उसके अलावा Goods Guard का अगर निकालते हैं तो आठ हज़ार एक सौ छिहत्तर रुपये यहाँ पर Goods Guard को DA मिलने वाला है। तो उसके बाद बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट अलाउंस की, जो है H R A house rent allowance, जो कि आठ परसेंट, सोलह परसेंट और चौबीस परसेंट मिलता है अलग अलग सिटीज़ के अकॉर्डिंग। आप मेट्रो सिटीज़ में, बड़ी सिटीज़ में रहते हैं तो चौबीस परसेंट, उसके अलावा अगर मॉडरेट लेवल की सिटी में आप रहते हैं तो यहाँ पर सोलह परसेंट और आठ परसेंट अगर बिल्कुल आप छोटे कस्बे में या ऐसी जगह रहते हैं। तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं सोलह परसेंट पे, क्योंकि हम मीडियम की बात करते हैं, मॉडरेट की बात करते हैं, तो सोलह परसेंट पे मैंने कैलकुलेट किया है, आठ परसेंट और चौबीस परसेंट पे आप कैलकुलेट कर सकते हैं। यहाँ पर सोलह परसेंट पे अगर हम बात करें Station master को जो एच आर ए मिलेगा वो यहाँ पर दोस्तों पाँच हज़ार छः सौ चौंसठ रुपये मिलेगा। उसके बाद Goods Guard का अगर एच आर ए कैलकुलेट करें सोलह परसेंट पे तो यहाँ पर चार हज़ार छः सौ बहत्तर रुपये H R A goods guard को मिलने वाला है। उसके बाद हम बात करते हैं दोस्तों ट्रांसपोर्ट अलाउंस। दोस्तों ट्रांसपोर्ट अलाउंस जो होता है सभी रेलवे कर्मचारियों को दिया जाता है, उनके घर से अपने ऑफिस या अपने वर्क प्लेस पे आने के लिए। तो यहाँ पे जो टीए मिलता है Station master को वो 3600 प्लस DA परसेंटेज मिलता है दोस्तों। तो यहाँ पर ये भी सिटी पे डिपेंड करता है, लेकिन हमने यहाँ पे 3600 प्लस निकाला है। यहाँ पर कई सिटीज़ में होता है जहाँ 1800 प्लस DA मिलता है, हम यहाँ पर 3600 प्लस DA पे निकाल रहे हैं दोस्तों। तो Station master का जो होता है दोस्तों 3600 प्लस DA परसेंटेज यानी अट्ठाईस परसेंट DA है। तो यहाँ पर आप कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ पर चार हज़ार छः सौ आठ रुपये Station master को ट्रांसपोर्ट अलाउंस मिलेगा। उसके अलावा Goods Guard की अगर हम बात करें तो उसको भी सेम मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर कोई भी बेसिक का इन्वॉल्वमेंट नहीं है, दोनों की बेसिक अलग है, लेकिन यहाँ पर बेसिक का कोई भी कैलकुलेशन में इन्वॉल्वमेंट नहीं है, जिसकी वजह से दोनों को जो टीए मिलेगा वो सेम मिलेगा। उसके बाद नाइट ड्यूटी अलाउंस की बात करते हैं दोस्तों, तो ये थोड़ा सा वेरिएशन इसमें रहता है हर महीने, क्योंकि कितनी नाइट ड्यूटी आप Station master के रूप में करते हैं या फिर Goods Guard में करते हैं तो उसके अकॉर्डिंग मिलता है। लेकिन हम एवरेज की बात करें तो यहाँ पर पच्चीस सौ रुपये लगभग बन जाता है, दो हज़ार पच्चीस सौ या इससे ज़्यादा भी कई बार बनता है। तो हम एवरेज की बात करते हैं तो Station master के लिए हमने यहाँ पे पच्चीस सौ रुपये लिया है और Goods Guard के लिए हमने दो हज़ार रुपये यहाँ पर नाइट ड्यूटी अलाउंस लगाया है, ताकि हमें एक एवरेज आइडिया मिल जाए इनकी सैलरी के बारे में। उसके बाद दोस्तों किलोमीटर अलाउंस यानी रनिंग अलाउंस होता है, जहाँ पर स्टाफ जो है, कोई भी एम्प्लॉय जो है रनिंग करता है ट्रेन में, तो यहाँ पर Station master की कोई रनिंग नहीं होती है, ऑफिस जॉब है, इसलिए यहाँ पर इसको कोई भी किलोमीटर अलाउंस या रनिंग अलाउंस नहीं मिलता है। लेकिन यहाँ पर Goods Guard को अच्छा खासा रनिंग अलाउंस मिलता है, 4.7 पर किलोमीटर के हिसाब से इनको मिलता है। तो अगर एवरेज हम निकालें Goods Guard 5000 किलोमीटर अगर बनाता है मंथली, इतना बन जाता है दोस्तों Goods Guard के लिए। बाकी अलग अलग डिपेंड करता है आप कौन सी लॉबी में हैं। तो लगभग यहाँ पर 5000 के हिसाब से कैलकुलेट किया है तो तेईस हज़ार पाँच सौ रुपये यहाँ पर मिलता है किलोमीटर अलाउंस Goods Guard को। उसके बाद हम और अलाउंसेस की बात कर लेते हैं, यानी नेशनल हॉलीडे अलाउंस या फिर सेल अलाउंस या इस तरह के और भी जितने भी अलाउंस अगर हम एक्स्ट्रा जोड़ लें तो Station master को यहाँ पर हज़ार और Goods Guard के लिए भी हमने हज़ार जोड़ा है, ताकि हमें एक आइडिया मिल जाए। दोस्तों यहाँ पर आइडिया लेने वाले हैं ताकि लोगों को पता चल जाए कि कितनी लगभग सैलरी मिलती है Station master और Goods Guard को। तो यहाँ पर अब हम टोटल कर लेते हैं दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए। तो यहाँ पर Station master का टोटल जो बनता है आप भी अपने कैलकुलेटर से कर सकते हैं। यहाँ पर fifty nine thousand and eighty four rupees यहाँ पर टोटल लगभग बनता है Station master का। तो दोस्तों ये Station master की सैलरी है और दोस्तों यही रहती है पचपन से साठ हज़ार के बीच में Station master को जो सैलरी मिलती है। उसके बाद बात करते हैं हम Goods Guard की। तो Goods Guard की सैलरी है बहुत अच्छी है, Station master से काफ़ी ज़्यादा भी है, क्योंकि इनका रनिंग अलाउंस जो है इनको अलग कर देता है बाकी सारे एम्प्लॉयज़ से, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा इनको मिलता है रनिंग अलाउंस। तो उस हिसाब से इसकी जो सैलरी बनती है दोस्तों seventy three thousand one hundred and fifty six. तो दोस्तों यही सैलरी रहती है यहाँ पर Goods Guard की, seventy two seventy five thousand के बीच वेरी करती है। अगर और ज़्यादा किलोमीटर बना लेते हैं, कई जगह दस दस हज़ार तक भी किलोमीटर Goods Guard बना लेते हैं, तो उस हिसाब से फिर सैलरी काफ़ी ज़्यादा हो जाती है। लेकिन हम यहाँ पर एवरेज की बात की है दोस्तों आप लोगों को आइडिया देने के लिए। तो ये है सैलरीज का डिफरेंस, आप दो लोग देख सकते हैं यहाँ पे कि Station master को कितनी यहाँ पर पे ग्रेड ज़्यादा है Station master का, फिर भी यहाँ पर Goods Guard की सैलरी उससे काफ़ी ज़्यादा है। तो आप लोग देख सकते हैं कि आपको किस तरह की जॉब करनी है। यहाँ पर दोनों तरह की जो जॉब है उसकी सैलरी डिटेल्स आपके सामने। इसके अलावा अगर आप जॉब प्रोफाइल इनकी चाहते हैं तो ज़रूर कमेंट करके बताएं दोस्तों, मैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा इनका काम किस तरह से होता है, क्या-क्या काम करते हैं और क्या इनकी जॉब है पूरी, तो उसके बारे में ज़रूर आप लोगों को बताऊंगा। कमेंट जरूर करें दोस्तों, वीडियो लाइक करें अगर आप लोगों को पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना ना जाए। इसी तरह की यूजफुल वीडियो मैं आप लोगों के लिए लेकर आता हूँ। तो दोस्तों Thank you so much for watching this video. आपकी कोई क्वेरी है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं। मेरी instagram Id है Rising Bharat Rail, आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में link प्रोवाइड कर दूंगा, तो आप वहां से मेरी आईडी पे जा सकते हैं और कोई भी क्वेरी है रेलवे की इन्फॉर्मेशन के रिगार्डिंग तो आप मुझे पूछ सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।